दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं बात करने वाला हूं कि Windows 7 अब तक का बेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम क्यों था। बहुत सारे लोगों ने जो सबसे पहली बार कंप्यूटर चलाया होगा, उनके घर में नया कंप्यूटर आया होगा तो उन्होंने Windows 7 चलाया होगा। बहुत सारे लोगों की यादें उसके साथ जुड़ी हुई हैं, लेकिन सिर्फ यादें ही ऐसी चीज नहीं है जो Windows 7 को बेस्ट बनाती है, और बहुत सारी चीजें हैं जो उसे अब तक का बेस्ट विंडोज वर्जन बनाती है। Windows 7 की कामयाबी में एक बहुत गहरा राज भी छुपा हुआ है और एक बहुत ही त्रासदी भरा फेल्ड ऑपरेटिंग सिस्टम भी छुपा हुआ है। मैं आपको आज से 20 साल पहले ले जाता हूं इस पूरी चीज को समझाने के लिए। आपको पता है सन 2000 और 2001 में विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम जगह पकड़ ही रहा था। आपको मालूम होगा बिल गेट्स उस वक्त बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे थे, ऐसे प्रोडक्ट्स बना रहे थे, पर्सनल कंप्यूटर्स को घर घर में ला रहे थे। उस जमाने में आपको पता होगा विंडोज 98 वगैरह ये सब चला करती थी। तो 2001 में विंडोज एक्सपी आया। अब उन्होंने ये सोचा था कि सन 2000 में वो सिर्फ 3 ऑपरेटिंग सिस्टम ही लॉन्च करेंगे, यानी कि 2001 से लेके 2010 तक सिर्फ 3 ऑपरेटिंग सिस्टम ही आने थे। जो सबसे पहला था उसका नाम रखा गया विंडोज विस्लर। आपको पता है जो विंडोज आती है उसको प्रोजेक्ट नेम दिया जाता है, फाइनल नाम नहीं दिया जाता और ना ही लीक किया जाता है। तो जो सबसे पहला, जो 3 प्रोजेक्ट डिसाइडेड थे विंडोज के जो 2001 से 2010 तक के बीच में आएंगे, वो पहला था विंडोज विस्लर। उसके बाद एक छोटा सा अपडेट था जिसका नाम लॉन्गहॉर्न था, और जो तीसरा मेजर अपडेट, बड़ा ऑपरेटिंग सिस्टम था, वो था विंडोज ब्लैकहॉर्न। सो बेसिकली यहां पर दो बड़े ऑपरेटिंग सिस्टम और एक बीच में लॉन्गहॉर्न नाम का एक अपडेट दिया जाना था। जो विंडोज विस्लर था वो 2001 में विंडोज एक्सपी के तौर पर लॉन्च हुआ, और जो लॉन्गहॉर्न है वो windows vista था, और जो ब्लैकहॉर्न है वो Windows 7 था। शुरुआत करते हैं विंडोज एक्सपी से। 2001 में एक्सपी लॉन्च हुआ, तबाही मचा के रख दी, इतना पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम। उसके साथ कुछ कमियां भी थी, उसके जो विजुअल से इतने अपीलिंग नहीं थे। जो विंडोज एक्सपी बनी थी वो बहुत लो पावर्ड कंप्यूटर के लिए बनी थी, 200 समथिंग मेगाहर्ट्ज के जो प्रोसेसर की ज़रूरत थी, जो बहुत ही ज़्यादा कम है आज के हिसाब से, लेकिन 2001 के हिसाब से बहुत ज़्यादा था। तो दो बड़े ऑपरेटिंग सिस्टम। तो विंडोज़ ने ये सोचा, माइक्रोसॉफ्ट ने ये सोचा कि वो बहुत फास्ट जा रहा है, क्योंकि विंडोज़ एक्सपी को लोगों ने अपना लिया था। 2001 के बाद 2002, 2003 में ये ऑपरेटिंग सिस्टम लगभग हर कंप्यूटर में पाया जाता था। एक्सपी ने बहुत धूम मचाई है, कमाल का ऑपरेटिंग सिस्टम था। तो माइक्रोसॉफ्ट का एक ऑपरेटिंग सिस्टम धमाल मचा चुका था, तो वो ये सोच रहे थे कि ऑलरेडी चल रहा है, अच्छे अपडेट सेल्स हो रही हैं इसकी, लोग खरीद रहे हैं, तो हम इतनी जल्दी नया निकाल देंगे तो शायद हमें नुकसान हो जाएगा।
तो उन्होंने डिसाइड किया कि जो छोटा अपडेट लॉन्ग हॉर्न का, उसको एक बड़ा ऑपरेटिंग सिस्टम बना देंगे। और यहाँ से शुरुआत हुई विंडोज विस्टा की। आपको मालूम है विंडोज विस्टा वही सेम एरो थीम को सपोर्ट करता था जो Windows 7 करता है, लेकिन उसके बाद भी वो फेल हो गया। माइक्रोसॉफ्ट ने माइक्रोसॉफ्ट ने जो एक लॉन्ग हॉर्न नाम का, जो कि विस्टा है, जिसको एक छोटा सा प्रोजेक्ट बनाना था, एक अपडेट के तौर पर देना था, उसे फुल फ्लेज्ड ऑपरेटिंग सिस्टम बना दिया। और उसके डेवलपमेंट में उन्होंने पांच से छह साल लगाए। इतना ज्यादा वक्त। शुरुआत उसकी 2001 के पास ही हो गई थी, लेकिन खत्म वो 2006 में हुआ। कोई ऑपरेटिंग सिस्टम पांच साल लगते हैं जिसको बनाने में, आप सोच सकते हो कि उसमें क्या-क्या डाला गया होगा। माइक्रोसॉफ्ट ने ये गलती की कि इस ऑपरेटिंग सिस्टम को बनाने में इतनी हैवी हैवी चीजें डाल दी, इसके रिक्वायरमेंट इतने ज्यादा कर दिए कि उस वक्त में उतने रिक्वायरमेंट तो लोगों के पास थे ही नहीं, क्योंकि जो विंडोज एक्सपी की रिक्वायरमेंट थी उससे बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट विंडोज विस्टा की थी और ज्यादातर लोगों के पास उस वक्त में इतने पावरफुल कंप्यूटर्स थे नहीं। अब क्योंकि विंडोज विस्टा का डेवलपमेंट बहुत पहले शुरू हो गया था, तो हार्डवेयर जो उनकी कंपैटिबिलिटी थी 2006 में विस्टा लॉन्च हुआ था, वो भी नहीं थी। विंडोज विस्टा के फेल होने का कारण यह भी था कि वो एक सही वक्त पर नहीं आई थी। दूसरा कि हार्डवेयर कंपैटिबिलिटी के बहुत ज्यादा इश्यूज थे। तीसरा कि उसकी जो सिस्टम रिक्वायरमेंट थी वो उस हिसाब से बहुत ज्यादा थी। एक तरफ आप देख रहे हो कि 200 कुछ मेगाहर्ट्ज का प्रोसेसर चाहिए आपको एक्सपी चलाने के लिए, और वहीं 800 मेगाहर्ट्ज पर आप डायरेक्ट लीप ले रहे हो, जो कि बहुत ज्यादा होता है 2-3 साल के हिसाब से देखा जाए तो। और उस वक्त पे कंप्यूटर इतने एडवांसमेंट ले भी नहीं रहे थे, ले रहे थे लेकिन उस हिसाब से नहीं ले रहे थे। बुरी तरीके से विस्टा फेल हो गई और उन्होंने उनकी सेल भी बंद करनी पड़ी थी उन्हें, और उन्होंने एक्सपी ही ज्यादा बिक रहा था, विस्टा का कोई पूछ भी नहीं रहा था। ये देखते हुए भी कि वो बहुत फीचर प्रोवाइड करती है, बहुत सारी चीजें प्रोवाइड करती है, और विंडोज को हार का सामना देखना पड़ा, मतलब सामना करना पड़ा। वक्त बीता। अब आपको पता है जो विंडोज ब्लैककॉम्ब है वो प्रोजेक्ट के ऊपर वो लोग काम करने लगे। अब उसमें भी वो बहुत ज्यादा चीज डालने लगे, तो वो कभी भी कंप्लीट नहीं होता टाइम से। 2006 में शुरू किया था, तो जो उनका प्रोजेक्ट था ब्लैककॉम्ब उन्होंने कैंसिल कर दिया और एक नया प्रोजेक्ट शुरू किया जिसका नाम रखा विंडोज वियना। वो भी फेल हो गया बुरी तरह। उसके बाद उन्होंने 2006 के एंड और 7 की शुरुआत में Windows 7 पर काम करना शुरू किया। Windows 7 को उन्होंने मात्र 2 साल में बना दिया, सिर्फ 2 साल में। और बिल गेट्स ने कहा कि इस बार ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम बनाएंगे, हमने बहुत मेहनत करके देख ली, सालों साल लगा के देख लिया विस्टा में, जो कि एक छोटा सा अपडेट था, इसे हमने बड़ा ऑपरेटिंग सिस्टम बना के देख लिया। तो उन्होंने सोचा अब ज्यादा वक्त नहीं लगाएंगे, सिर्फ 2-3 साल के अंदर एक ऑपरेटिंग सिस्टम तैयार करेंगे जो कि बहुत क्लीन होगा, सिस्टम रिक्वायरमेंट ज्यादा नहीं रखेंगे, जैसे 800 मेगाहर्ट्ज की जो सिस्टम रिक्वायरमेंट थी उसके प्रोसेसर की, यहाँ 1 गीगाहर्ट्ज रखते हैं, उससे ज्यादा नहीं रखते, तो दो टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज का जो थोड़ा सा फर्क है वो करेंगे। और उन्होंने Windows 7 2009 में लॉन्च कर दी। ये ऑपरेटिंग सिस्टम इतना क्लीन था, इतना फास्ट था, और 2009 के हिसाब से सिस्टम रिक्वायरमेंट ज्यादा नहीं थी। ये इतना कामयाब हुआ कि 200 से 300 गुना ज्यादा सेल हुई अगर आप विस्टा से कंपेयर करेंगे। इसका लुक एकदम मॉडर्न था, इसमें गैजेट्स इंट्रोड्यूस कराए गए थे। आप अपनी स्क्रीन पर रिसोर्स मॉनिटर, टेम्परेचर या थर्ड पार्टी गैजेट्स भी डाउनलोड करके लगा सकते थे, जैसे क्लॉक वगैरह अपनी स्क्रीन पर आप लगा सकते थे। तो ये एक बहुत बड़ी चीज थी। इसका जो टास्क बार था उस पर अब इतने बड़े बड़े टैब्स ना आकर बड़े बड़े आइकॉन्स आने लगे थे। कंट्रोल पैनल की सेटिंग्स कह लो या ओवरऑल एक्सपीरियंस कह लो, बहुत ही ज्यादा क्लीन था। और Windows 7 लोगों की पसंद पर चढ़ गया। चाहे बिजनेस हो चाहे पर्सनल कंप्यूटर इस्तेमाल करने वाले लोग हों, सबके कंप्यूटर में Windows 7 ही चलने लगा। उस वक्त पे लोग एक्सपी भी चलाते थे लेकिन Windows 7 भी चलाते थे। windows vista कहीं नजर नहीं आया, उसको कोई इस्तेमाल करता ही नहीं था। अब देखो विंडोज जो 7 है वो 2020 में उसकी जो लास्ट अपडेट थी, जो सिस्टम का जो अपडेट वगैरह आते हैं, जो सपोर्ट थी, वो 2020 में एंड हो गई। लेकिन ये ऑपरेटिंग सिस्टम अभी भी बहुत सारे दिलों से कभी नहीं जाएगा, ना गया है ना जाएगा। बहुत सारे लोगों ने एक्सपी से शुरुआत की, बहुत सारे लोगों ने 7 से शुरुआत की। जब मैंने अपना यूट्यूब करियर शुरू किया था, सो जो एडिटिंग वगैरह जो मैंने शुरू की थी तो Windows 7 से ही की थी। बहुत ही क्लीन ऑपरेटिंग सिस्टम था। Windows 7 के बाद आपको मालूम है विंडोज़ 8 आया, जो कि बहुत बड़ा फेल था। पीसी ऑपरेटिंग सिस्टम जो था वो Windows 7 लास्ट पीसी एरा का ऑपरेटिंग सिस्टम था। आपको मालूम होगा Windows 7 के बाद जितनी भी विंडोज आई वो सब ऐसी विंडोज आई जो टैबलेट्स पर, टच पीसीज पर, टीवी, पता नहीं अलग-अलग चीजों पर चलती थी। मतलब वो जो ऑपरेटिंग सिस्टम थे Windows 7 के बाद 8 आया, फिर आपका 10 आया, 11 आया, जो भी, ये मल्टीपल डिवाइसेस पे अलग-अलग तरह की स्क्रीन साइजेस पर चल सकते थे, टच वाले पे चल सकते थे। Windows 7 सही मायने में एक पीसी एरा का, कंप्यूटर एरा का सिर्फ कंप्यूटर ओनली ऑपरेटिंग सिस्टम था, जो कि सिर्फ कंप्यूटर में ही पाया जाता था और इधर-उधर के छोटे-मोटे डिवाइसेस में नहीं पाया जाता था। और लोगों को अडेप्ट करने में बड़ी परेशानी हुई। जब विंडोज़ 8 आया था, आपको मालूम होगा, वो एक मेट्रोनोम में मेट्रो थीम के साथ टच वाली चीज़ के लिए आया था, टाइल्स टाइल्स टाइल्स, बुरी तरीके से फेल हो गया वो, क्योंकि लोगों को आदत नहीं थी ऐसे टच वाले ऑपरेटिंग सिस्टम अपने नॉर्मल कंप्यूटर में चलाने की, और बहुत ग्लिची भी था। उन्होंने स्टार्ट मेन्यू खत्म कर दिया और इतना कंफ्यूजिंग कर दिया विंडोज़ को कि लोग काम कर ही नहीं पा रहे थे। विंडोज़ ज़्यादातर लोग जो खरीदते हैं वो अपना काम करने के लिए, फैंसी चीज़ें दिखाने के लिए नहीं, राइट? लोग काम नहीं कर पा रहे थे अपना। तो विंडोज़ 8 बहुत बुरी तरीके से फेल हुई। विंडोज़ 10 की भी जो शुरुआत वो बहुत ख़राब हुई थी, क्योंकि लोग अडेप्ट नहीं कर पा रहे थे कि ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये टच के लिए भी बना है, ये टैबलेट के लिए भी बना है, ये पीसी के लिए भी बना है, लैपटॉप के लिए बना है, फोल्डेबल लैपटॉप के लिए भी बना है और तरह तरह के डिवाइसेस के लिए बना है। तो ये कहानी थी Windows 7 की। लोगों को Windows 7 इसीलिए पसंद आई क्योंकि वो सही वक्त पर लॉन्च हुई, सही चीज़ लॉन्च हुई, क्लीन ऑपरेटिंग सिस्टम था। और मुझे नहीं लगता ऐसा क्लीन ऑपरेटिंग सिस्टम और कोई भी आया है। एक्सपी आया था, लेकिन एक्सपी के विजुअल्स इतने अच्छे नहीं थे। Windows 7 के विजुअल्स उस जमाने के हिसाब से बहुत ही कमाल थे। अभी विंडोज़ 11 आ गया है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया है, वो सारी चीज़ें आ गई हैं, बट जो एक नीट एंड क्लीन एक्सपीरियंस होता है, वो अभी भी कहीं देखने को नहीं मिलता है। अभी एंड हो चुका है, लेकिन यादें इसके साथ जुड़ी हुई हैं। यहाँ पर मैंने आपको बताया कैसे शुरुआत हुई Windows 7 की, विंडोज़ vista क्यों फेल हुआ, XP की भी एक पूरी कहानी है, वो फिर कभी मैं बताऊंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना दोस्तों। और अभी सेवन अगर आप इस्तेमाल करते हो तो आउटडेटेड है, इस्तेमाल करना नहीं चाहिए और उसको अलविदा कहना ही अब बेहतर है। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.